नमस्कार दोस्तों और स्वागत करता हूं हमारा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 800 Million Dollar Kitna Hota Hain इंडियन रुपए में। तो देर ना करें, वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और आपको बता देते हैं इसकी आंसर। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हो तो SUBSCRIBE करना ना भूले और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों डॉलर जो है कई सारे कंट्रीज के होते हैं, लेकिन मैं अमेरिका की करेंसी के बारे में बताऊंगा।
ये 800 Million Dollar Kitna Hota Hain इंडियन रुपए में,
ये जानने के लिए पहले आपको एक डॉलर Kitna Hota Hain जानने पड़ेंगे। तो पहले बताता हूं आपको एक डॉलर Kitna Hota Hain. दोस्तों आज के डेट में एक यूएस डॉलर जो है इंडिया में देने से तिरासी रुपए मिलते हैं, यानी कि 83 Indian Rupees. तो इसकी फ्लक्चुएट होते रहते हैं ये एक्सचेंज रेट, लेकिन आज की डेट
एक यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर इंडिया में देने से आपको तिरासी रुपए मिलेंगे। तो ये 800 Million Dollar आपको कितना देगा ये बताना होगा, राइट? तो 800 मिलियन का मतलब 80 करोड़, लेकिन ठहरिए 80 करोड़ रुपया नहीं, कैलकुलेशन अभी भी बाकी है। तो जैसे मैंने आपको कहा 800 मिलियन 80 करोड़ होते हैं, तो हमें अभी कैलकुलेट करना है कि 80 करोड़ डॉलर Kitna Hota Hain इंडियन रुपए में। ये 800 Million Dollar यानी कि 80 करोड़ डॉलर Kitna Hota Hain इंडियन रुपए में, ये जानने के लिए हम 80 करोड़ इंटू 83 मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक डॉलर 83 रुपीज है ना। तो ये 80 करोड़ जब आप 83 से मल्टीप्लाई करते हो, इसका आंसर क्या होता है आप खुद ही देख लीजिए। तो अगर आप 800 Million Dollar यानी कि 80 करोड़ डॉलर इंडिया में आके एक्सचेंज करते हो, आपको मिलेंगे छियासठ अरब चालीस करोड़ रुपए, यानी कि 6640 करोड़ रुपए। तो ये कितना भारी रकम है, आप खुद ही एक बार सोच के देखिए। तो दोस्तों अगर आप लोगों को कहीं से इतना सारा पैसा मिलते तब आप क्या करते? क्या आप इसे बैंक में रख के फिक्स डिपॉजिट करते, या जमीन खरीदते, या घर खरीदते, या बहुत सारे गाड़ियां खरीदते? तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा जरूर। तो दोस्तों उम्मीद आपको जरूर अच्छा लगा। ऐसे ही बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को और साइड में रहा बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा। फिलहाल वीडियो को आज यहीं पे खत्म करते हैं। अपना ख्याल जरूर रखिएगा। Bye bye.